अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों से शेयर करने जा रही हूँ aam ki kachri बनाने की रेसिपी, वो भी बिल्कुल यूपी स्टाइल, और ये बहुत ही ज़्यादा चटपटी और बहुत ही टेस्टी बनती है। बनाना बिल्कुल आसान है, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर दो किलो लिया है कच्चा आम। इसे हम अच्छे से धो के इसका छिलका उतार के लेंगे। तो ये देखिए हमने इसका छिलका उतार के ले लिया है और अब हम जो है आम को कद्दूकस करेंगे। तो उसके लिए हमने यहाँ पर ग्रेटर ले लिया है, आप कोई भी ग्रेटर ले सकते हैं और इसे देखिए ग्रेट कर लेंगे हम। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का लग रहा है। इसी तरह हम सारा कर लेंगे। तो सारे आम को हमने कद्दूकस करके ले लिया है और अब हम जो है इसे रख देंगे धूप में चार से पाँच घंटे के लिए, ताकि इसमें जो भी पानी वगैरह है ना वो ड्राई हो जाए। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं हमने इसे धूप दिखा करके अभी ले लिया है और अब हम इसमें डाल देंगे एक टीस्पून हल्दी का पाउडर और एक टीस्पून डालेंगे नमक। और डालने के बाद हम इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसे एक दिन तक धूप दिखाएंगे। बिल्कुल अच्छी धूप में इसे एक दिन के लिए हम रखेंगे और इसकी साइड वगैरह को भी चेंज कर लेंगे ताकि हर साइड से ना धूप लग जाए। तो यहाँ पर हमने देखिए इसे एक दिन की धूप दिखा दिया है, अच्छी धूप में हमने इसे रखा था, ये बिल्कुल रेडी है। और अब हम कचरी में डालने के लिए एक मज़ेदार सा मसाला तैयार करेंगे। तो उसके लिए हमने यहाँ पर पैन लिया है, पैन गरम है, इसमें हम डाल देंगे हाफ टी स्पून मेथी। और मेथी को हमें जो है धीमी आंच पर थर्टी सेकेंड के लिए भुनना है। थर्टी सेकेंड के बाद अब हम इसमें डाल देंगे एक टेबल स्पून सौंफ और एक टेबल स्पून ही इसमें डालेंगे ज़ीरा। और इन दोनों चीज़ों को डालने के बाद हम इसे लगभग एक से डेढ़ मिनट के लिए भूनेंगे धीमी आंच पे। इतना भूनेंगे कि इसका कलर चेंज हो जाए और बढ़िया सी खुशबू आने लग जाए। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं इसका कलर भी चेंज हो गया है, ये अच्छे से भुन चुका है और बहुत ही अच्छी सी सौंधी सौंधी सी खुशबू भी आ रही है। बस अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे हम अच्छे से ठंडा होने देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तो मिक्सर में डालकर पीस लेंगे। तो यहाँ पर ये मसाला देखिए हमने पीस करके ले लिया है, मेथी, सौंफ और ज़ीरे का, इसे हम डाल देंगे इसमें। और अब हम इसमें डालेंगे डेढ़ टेबल स्पून लाल मिर्च का पाउडर और हाफ टी स्पून डालेंगे कलौंजी। और अब इसमें डाल देंगे एक कप के करीब सरसों का तेल। सरसों के तेल को कच्चा नहीं डालना है, इसे अच्छे से पहले पका लेंगे और फिर इसे ठंडा कर लेंगे और फिर इसे डालेंगे। और डालने के बाद इसे हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और जैसे जैसे मिक्स करेंगे आप इसका देख सकते हैं दिखने में ही कितना ये चटपटा सा लग रहा है।
और मिक्स करने के बाद अब हमने यहाँ पर देखिए जार ले लिया है और जो जार लेंगे ना वो बिल्कुल ड्राई होना चाहिए, उसमें बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए वरना ये ख़राब हो जाएगा। तो अब हम इसे जो है जार में डाल देंगे और डालने के बाद और डालने के बाद अब इसका ढक्कन लगा देंगे और अब हम जो है इसे तीन से चार घंटे की धूप दिखा देंगे। तो अब हम इसे धूप में रख देते हैं तीन से चार घंटे के लिए। चार घंटा हो चुका है और बस अब हम जो है इसे निकाल लेंगे और अब मैं आपको इसे जो है खोल करके दिखा देती हूँ। तो कचरी बन कर के तैयार है। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है, बिल्कुल चटपटी सी। इसे आप दाल चावल के साथ, पूड़ी के साथ, पराठे के साथ खा सकते हैं, बहुत ही अच्छी लगती है। और अगर आप इसे ट्राई करते हैं ना तो प्लीज़ अपने फीडबैक दीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी ना तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। साथ ही में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।